प्रतिकूल वैश्विक परिस्थितियों के बीच भारतीय अर्थव्यवस्था से काफी उम्मीदें जताई जा रही है। यूरोप की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था जर्मनी पहले ही मंदी की चपेट में आ चुकी है। बात करें भारत की तो इस बार उम्मीद से बेहतर रही रफ्तार, आर्थिक वृद्धि में दर सात फीसदी के पार। जारी हुए जीडीपी के आंकड़े, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में। भारतीय अर्थव्यवस्था ने प्रतिकूल वैश्विक हालातों के बाद भी पिछले वित्त वर्ष में शानदार प्रदर्शन किया। जारी आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार जीडीपी की ग्रोथ रेट अनुमानों से बेहतर रही। आंकड़ों के अनुसार मार्च तिमाही में भारतीय अर्थव्यवस्था ने 6.1 फीसदी दर से वृद्धि की, जबकि पूरे वित्त वर्ष 2022-23 में आर्थिक वृद्धि दर 7.2 फीसदी रही। मार्च तिमाही में लगभग सभी सेक्टर ने अच्छा प्रदर्शन किया। कृषि क्षेत्र में जहां 5.5 फीसदी के दर से वृद्धि दर्ज की गई, वहीं यह दर विनिर्माण क्षेत्र के लिए 4.5 फीसदी रही। इसी दौरान निर्माण क्षेत्र ने 10.4 फीसदी की शानदार दर से वृद्धि की। आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की प्रति व्यक्ति जीडीपी एक लाख छियानवे हजार नौ सौ तिरासी रुपये रही। आने वाले महीनों में आर्थिक वृद्धि की रफ्तार और तेज होने की उम्मीद है। एनएसओ का अनुमान है कि अप्रैल जून 2023 तिमाही में वृद्धि दर 13.1 फीसदी रह सकती है। हालांकि पहले इस अवधि में 13.2 फीसदी से वृद्धि करने का अनुमान था। वहीं जुलाई सितंबर 2023 के दौरान वृद्धि दर 6.2 फीसदी रह सकती है। Bureau report, GSTV. Gyanvapi मस्जिद की इंतजामिया कमेटी ने राखी सिंह और अन्य महिलाओं के केस के खिलाफ वाराणसी जिले की अदालत में आपत्ति दाखिल की थी। जिला अदालत ने भी याचिका खारिज कर दी थी। ज्ञानवापी मस्जिद मामले में हाईकोर्ट से मुस्लिम पक्ष को बड़ा झटका लगा। देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में। उत्तर प्रदेश में वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद के एक मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी है। हाईकोर्ट से याचिका खारिज होने के बाद मुस्लिम पक्ष को बड़ा झटका लगा है। वाराणसी की जिला अदालत में श्रृंगार गौरी की नियमित पूजा का केस अब चलता रहेगा। हाईकोर्ट ने वाराणसी जिला कोर्ट का 12 सितंबर का फैसला बरकरार रखा। गौरतलब है कि दिल्ली की राखी सिंह समेत पांच महिलाओं ने वाराणसी की जिला अदालत में दो साल पहले याचिका दाखिल की थी। याचिका दाखिल कर ज्ञानवापी परिसर में श्रृंगार गौरी की पूजा अर्चना नियमित तौर पर किए जाने की इजाजत दिए जाने की मांग की थी। जिला जज की अदालत में पिछले साल मई महीने में यह केस ट्रांसफर हुआ था। मुस्लिम पक्ष ने अदालत में आपत्ति दाखिल कर राखी सिंह समेत महिलाओं की याचिका को खारिज किए जाने की अपील की थी। राखी सिंह और अन्य महिलाओं के केस के खिलाफ ज्ञानवापी मस्जिद की इंतजामिया कमेटी ने वाराणसी की जिला अदालत में आपत्ति दाखिल की थी और इसके खिलाफ मस्जिद कमेटी ने हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी। हाईकोर्ट ने भी मुस्लिम पक्ष की याचिका बुधवार को खारिज कर दी। जस्टिस जे जे मुनीर की सिंगल बेंच ने फैसला दिया।
Bureau report, GSTV. Congress आला कमान ने बीते सोमवार को ही राजस्थान कांग्रेस में जारी विवाद को सुलझाने का प्रयास करने के लिए लंबी बैठक की थी। अब पीएम मोदी ने इस मसले में प्रतिक्रिया दी है। क्या कहा प्रधानमंत्री मोदी ने, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को राजस्थान के दौरे पर गए। यहां उन्होंने अजमेर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए राजस्थान कांग्रेस में चल रही हलचल पर तंज कसा।
सरकार सीमा पर सड़कें बनाने से भी डरती थी। महिलाओं के विरुद्ध अपराध चरम पर थे। प्रधानमंत्री के ऊपर सुपर पावर थी। कांग्रेस सरकार रिमोट कंट्रोल से चल रही थी। निर्णय होते नहीं थे, नीतियां चौपट थी, निवेशक निराश थे, युवाओं के सामने अंधकार था।
पीएम ने कहा, लोगों ने 2014 में केंद्र में स्थिर सरकार बनाई। बीजेपी ने आपके हर आदेश की मर्यादा रखी है, लेकिन आपने पांच साल पहले राजस्थान में भी एक जनादेश दिया था। बदले में आपको क्या मिला? अस्थिरता और अराजकता। पीएम मोदी ने कहा, राजस्थान की जनता की कांग्रेस को कोई चिंता नहीं है। यहाँ अपराध चरम पर है। यहाँ बेटियों के खिलाफ साजिश करने वाले को कांग्रेस ने खुली छूट दे रखी है। कांग्रेस को बेटियों के हितों की कोई परवाह नहीं है। प्रधानमंत्री के इस बयान पर कांग्रेस की ओर से भी पलटवार किया गया है। कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने कहा, राजस्थान में बीजेपी का नेतृत्व सक्षम नहीं है। पिछले साढ़े चार साल में बीजेपी ने सदन में और सदन के बाहर ये प्रमाण नहीं दिया कि वो मजबूत विपक्ष है। उनके पास विधायकों की संख्या ठीक है, फिर भी वो सभी मुद्दों पर फेल हुए हैं। जनता बीजेपी से उम्मीद खो चुकी है। Bureau report, GSTV.
प्रदर्शनकारी पहलवान साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट से केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने अपील करते हुए कहा कि वो जांच होने तक का इंतजार करें। पहलवानों के प्रदर्शन पर खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने क्या दिया बयान, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में। पहलवानों का भारतीय कुश्ती महासंघ के प्रमुख और बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ प्रदर्शन अभी भी जारी है। इसी बीच केंद्रीय मंत्री और बीजेपी नेता अनुराग ठाकुर ने बुधवार को कहा कि खिलाड़ियों को कोई ऐसा कदम नहीं उठाना चाहिए जिससे कि किसी खिलाड़ी का नुकसान हो। पहलवानों की मांग पर कमेटी का भी गठन कर दिया गया है, जो महासंघ का काम देख रही है।
अगर आपको नहीं लगता आप उसके बाद भी कर सकते हैं, लेकिन आपको सुप्रीम कोर्ट पे, पुलिस पे, खेल विभाग पे, किसी पे विश्वास तो करना पड़ेगा। हम भी चाहते हैं खिलाड़ियों ने जो बात उठाई है उसकी निष्पक्ष जांच हो और जांच के बाद उचित कार्रवाई हो। पुलिस जांच कर रही है, जांच पूरी होने का इंतजार करना चाहिए।
कोई कदम ऐसा नहीं उठाना चाहिए जिससे किसी और खिलाड़ी को और खेलों को और इस पूरे उसमें कोई किसी को नुकसान हो।
खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा, खिलाड़ियों को दिल्ली पुलिस की जांच का इंतजार करना चाहिए। उचित यही होगा कि जब तक जांच पूरी न हो तब तक कोई ऐसा कदम नहीं उठाए जिससे खेल और खिलाड़ी प्रभावित हो। उन्होंने दावा किया कि देश में खेल पीएम नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आगे बढ़ा है। दरअसल प्रदर्शनकारी खिलाड़ी साक्षी मलिक, बजरंग पुनिया और विनेश फोगाट मंगलवार को हरिद्वार में अपने मेडल गंगा में बहाने पहुंचे थे, लेकिन उन्हें इस दौरान किसान नेता नरेश टिकैत ने रोक लिया और पांच दिन का समय लिया है। इसी दौरान पहलवानों ने कहा था कि आने वाले दिनों में इंडिया गेट पर आमरण अनशन पर बैठेंगे। Bureau report, GSTV. America और चीन के बीच लंबे समय से तनाव बरकरार है। कभी इस तनाव में केंद्र में ताइवान होता है तो कभी दक्षिण चीन सागर में दोनों महाशक्तियों का टकराव। विमानों के टकराव की हालिया घटना रिश्तों में खटास को बढ़ा सकती है। देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
अमेरिका और चीन के बीच दक्षिण चीन सागर में एक टकराव के बाद नए सिरे से तनाव पैदा हो गया है। अमेरिका ने कहा कि एक चीनी लड़ाकू विमान ने अंतर्राष्ट्रीय हवाई क्षेत्र में दक्षिण चीन सागर के ऊपर एक अमेरिकी मिलिट्री प्लेन के पास अनावश्यक रूप से आक्रामक पैतरेबाजी दिखाई। इंडो पैसिफिक के लिए जिम्मेदार अमेरिका के सैन्य कमांड ने एक बयान में कहा कि चीनी जे सिक्सटीन विमान ने पिछले हफ्ते पैतरेबाजी दिखाई, जिस वजह से यूएसआरसी 135 विमान को टर्बुलेंस का सामना करना पड़ा। बयान में कहा गया है, अमेरिका सुरक्षित और जिम्मेदारी से उड़ान भरना, जहाज चलाना और कार्य करना जारी रखेगा, जहां भी अंतर्राष्ट्रीय कानून इसकी अनुमति देता है। ट्विटर पर शेयर एक वीडियो में एक लड़ाकू विमान को अमेरिकी प्लेन के सामने से गुजरते हुए और कुछ सेकंड बाद आरसी 135 के कॉकपिट को झटके से हिलते हुए देखा जा सकता है। चीन पहले भी कह चुका है कि अमेरिका की ओर से दक्षिण चीन सागर में जहाज और विमान भेजना शांति के लिए अच्छा नहीं है। इस तरह का आमना सामना कभी कभार ही होता है। अमेरिका ने इसे चीनी सैन्य विमानों की ओर से खतरनाक व्यवहार की हालिया प्रवृत्ति कहा है। Bureau report, GSTV.
उत्तर कोरिया की ओर से सैटेलाइट लॉन्चिंग के तुरंत बाद सियोल शहर के अधिकारियों ने निवासियों को एक अलर्ट मैसेज भेजा। इसमें लिखा था, नागरिकों निकलने के लिए तैयार रहे और बच्चों और बुजुर्गों को पहले निकाल दे। उत्तर कोरिया ने लॉन्च किया जासूसी सैटेलाइट, हवा में डगमगाया और फिर समुद्र में हो गया क्रैश। क्या हुआ ऐसा, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
उत्तर कोरिया ने एक सैन्य जासूसी सैटेलाइट लॉन्च किया था, लेकिन उड़ान के दौरान एक दुर्घटना के चलते यह समुद्र में क्रैश हो गया है। उत्तर कोरिया की सरकारी मीडिया ने इसकी जानकारी दी है। फिलहाल स्पेस में उत्तर कोरिया का कोई सैटेलाइट मौजूद नहीं है। Supreme leader Kim Jong Un ने सैन्य जासूसी उपग्रह को सर्वोच्च प्राथमिकता दी थी और वह खुद इसकी लॉन्चिंग की तैयारियों की देखरेख कर रहे थे। दक्षिण कोरिया ने अपने पड़ोसी देश की ओर से स्पेस लॉन्च व्हीकल की लॉन्चिंग की जानकारी दी थी, तो वहीं जापान ने अपने मिसाइल अलर्ट वार्निंग सिस्टम को एक्टिवेट कर दिया था। उत्तर कोरिया की सरकारी न्यूज एजेंसी ने बताया, उत्तर कोरियाई अंतरिक्ष अधिकारियों ने एक सैन्य जासूसी सैटेलाइट मल्लीयोंग वन को एक नए प्रकार के कैरियर रॉकेट चोलिमा वन से सोहे सैटेलाइट लॉन्चिंग ग्राउंड से 31 मई को छह बजकर सत्ताईस मिनट पर लॉन्च किया। एजेंसी ने कहा, लेकिन रॉकेट दूसरे चरण के इंजन के असामान्य रूप से शुरू होने के कारण थ्रस्ट खोने के बाद समुद्र में दुर्घटनाग्रस्त हो गया। टोक्यो और सियोल ने प्रस्तावित प्रक्षेपण की कड़ी आलोचना की थी और कहा था कि यह प्योंगयांग को बैलिस्टिक मिसाइल टेक्नोलॉजी से जुड़े किसी भी टेस्ट से प्रतिबंधित करने वाले संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंधों का उल्लंघन होगा। Bureau report, GSTV.
Aamir Khan और कपिल शर्मा हाल ही में गिप्पी ग्रेवाल की upcoming film Carry On Jatta three के ट्रेलर के लॉन्च में एक साथ नजर आए। इवेंट के दौरान आमिर कपिल से शिकायत करते हुए नजर आए। आमिर ने क्या की कपिल से शिकायत, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
आमिर खान और कपिल शर्मा हाल ही में गिप्पी ग्रेवाल की upcoming film Carry On Jatta 3 के ट्रेलर लॉन्च में एक साथ नजर आए। इवेंट के दौरान आमिर खान कपिल से शिकायत करते हुए नजर आए। मीडिया से बातचीत के दौरान आमिर खान ने कहा कि वह कपिल शर्मा के बहुत बड़े फैन हैं। आमिर कहते हैं, मैं इन दिनों अपने परिवार के साथ वक्त बिता रहा हूं। हर शाम में कुछ ऐसा देखने को आनंद लेता हूं जिसमें कॉमेडी हो।
थैंक यू सो मच, आप इतना एंटरटेन करते हैं लोगों को, ये इतना बड़ा काम है लोगों का दिल बहलाना। Happy to see you here and I am one of your biggest fans Kapil. Thank you Aamir भाई। आप और आपने मुझे कभी शो पे नहीं बुलाया, ये यार ये गलत बात हो गई।
मैं कुछ दिनों से कपिल का शो देख रहा हूं। मैं उनका बहुत बड़ा फैन हो गया हूं। मैंने कपिल को कॉल करके उनकी तारीफ भी की थी कि वो इतने लोगों को हंसाते हैं। फिर आमिर ने कहा, पर आपने मुझे कभी शो पर नहीं बुलाया। इसके बाद कपिल ने कहा, हमारा सौभाग्य होगा जिस दिन आप आएंगे। हम हमेशा भीड़ भाड़ में ही मिले हैं, अब हम 3 साल बाद यहाँ मिले हैं। हमने आपको बुलाया था, आपने कहा था वापस आकर बात करेंगे। आमिर ने कहा, आपने हमें फिल्म प्रमोशन के लिए बुलाया था, मैं फिल्म प्रमोशन के लिए नहीं आना चाहता, मैं सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए आना चाहता हूँ। Bureau report, GSTV.
पैन अमेरिकन हाईवे दुनिया का सबसे लंबा हाईवे है, जो 14 देशों के बीच से निकलता है। तीस हजार किमी यहां तक न कोई कट है और न ही कोई टर्न। साथ ही इसका सफर पूरा करने में महीनों लग जाते हैं। कहां से शुरू होता है और कहां पे होता है खत्म, देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
पैन अमेरिकन हाईवे पर अगर आप चलते रहे तो 14 देश पार कर जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। हम बात कर रहे हैं एन एच चौवालीस की। यह हाईवे नॉर्थ अमेरिका से शुरू होकर कई देशों को पार करते हुए साउथ अमेरिका के अर्जेंटीना तक जाता है। अपनी लंबाई की वजह से इसका नाम Guinness book of world record में भी दर्ज किया है। तो चलिए जानते हैं दुनिया के इस मशहूर हाईवे के बारे में। पैन अमेरिकन हाईवे दुनिया की सबसे मशहूर और लंबी सड़क है। यह सड़क दो महाद्वीपों को मिलाकर बनाई गई है। इसे बनाने का ख्याल सबसे पहले सन 1923 में आया था। दिलचस्प बात यह है कि इस हाईवे को बनाने में केवल एक देश की नहीं बल्कि 14 देशों का योगदान है। इन देशों का नाम Costa Rica, Peru, Panama, Nicaragua, Mexico, US, Honduras, Guatemala, Bolivia, El Salvador, Colombia, Chile, Canada और अर्जेंटीना। ये जानना मजेदार है कि यह रूट काफी लंबा है। अगर इसके सभी रूटों को मिला ले तो इसकी लंबाई अड़तालीस हजार किमी तक है। ऐसा कहते हैं कि अगर आप नॉर्थ और साउथ अमेरिका की दो राजधानियों के बीच सफर कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं आप पैन अमेरिकन हाईवे पर आ ही जाएंगे। Bureau report, GSTV.
यूरोप की सबसे बड़ी इकोनॉमी जर्मनी हाल ही में मंदी में फंस चुकी है, जबकि अमेरिका पर डिफॉल्ट बनने का खतरा बना हुआ है। इसी के बीच भारत के शेयर मार्केट में लगातार तेजी दिख रही है। इसकी बदौलत भारत एक बार फिर ग्लोबल शेयर मार्केट में पांचवें स्थान पर पहुंच गया। देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात।
भारत एक बार फिर दुनिया का पांचवा सबसे बड़ा मार्केट बन गया है। शेयर मार्केट्स में पिछले कुछ दिनों से जारी तेजी के बदौलत भारत ने फ्रांस को पछाड़कर यह मुकाम हासिल किया है। जनवरी में फ्रांस इस रैंकिंग में भारत से आगे निकल गया था, लेकिन भारतीय शेयर मार्केट्स में 28 मार्च से लगातार तेजी दिख रही है। इस दौरान सेंसेक्स और निफ्टी में करीब 10 परसेंटेज की तेजी आई है। इसी तरह बीएसई मिड कैप और बीएसई स्मॉल कैप में करीब 15 फीसदी उछाल आया। अप्रैल के बाद मई में भी घरेलू शेयर मार्केट्स में तेजी रही। इस महीने विदेशी पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स एफपीआई अब तक सैंतीस हजार तीन सौ सोलह करोड़ रुपए का निवेश भारतीय इक्विटी मार्केट में कर चुके हैं। स्ट्रांग मैक्रो इकोनॉमिक फंडामेंटल्स और स्टॉक के वाजिब वैल्यूएशन से ऐसा हुआ है। पिछले दो महीने में विदेशी निवेशक भारतीय शेयरों में करीब 6.3 अरब डॉलर की खरीदारी कर चुके हैं। यूरोप की सबसे बड़ी इकोनॉमी वाला देश जर्मनी मंदी में फंस चुका है, जबकि अमेरिका पर डिफॉल्टर होने का खतरा मंडरा रहा है। इसी तरह चीन अब पूरी महामारी के प्रकोप से नहीं उभरा है। ऐसे में भारतीय इकोनॉमी दुनिया के लिए उम्मीद की किरण बनकर उभरी है। Bureau report, GSTV.